नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर आप लोगों के लिए एक और नए विषय पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आज का जो विषय है वो है रेस्टोरेंट। आपने अपना रेस्टोरेंट पहले से बनाया हुआ है, आप उसमें वर्किंग कर रहे हैं, या आप अपना नया रेस्टोरेंट बनाने जा रहे हैं, या आप अपने रेस्टोरेंट को रेनोवेट करने जा रहे हैं, तो Vastu Shastra के अनुसार आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। बड़े बड़े शहरों में छोटे छोटे रेस्टोरेंट बनाए जाते हैं। आप भी ऐसे ही छोटा रेस्टोरेंट बनाने जा रहे हैं तो Vastu Shastra के अनुसार आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। आज मैं आपको जो जानकारी देने जा रहा हूँ वो है East facing Restaurant. फ्रंट में ईस्ट में रोड लगता है और बैक साइड में सर्विस लेन लगती है, यानी वेस्ट में सर्विस लेन लगती है। मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने अपना रेस्टोरेंट पहले से बनाया हुआ है और आपके यहाँ किचन, वॉशिंग एरिया और स्टोर आपका नॉर्थ के भाग में, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में आपने स्टोर बनाया है, नॉर्थ में आपने वॉशिंग एरिया बनाया है और नॉर्थ ईस्ट में आपने अपनी किचन बनाई हुई है। तो मेरा अपना ये मानना है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं। ऐसे ही आपने नॉर्थ ईस्ट में स्टोर बनाया हुआ है, नॉर्थ में वॉशिंग एरिया और नॉर्थ वेस्ट में आपकी किचन है, यानी नॉर्थ के भाग में यह पार्ट बना हुआ है, तो भी आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान रहेंगे। ऐसे ही आपने यदि वेस्ट के भाग में नॉर्थ वेस्ट में किचन बनाई हुई है, वेस्ट में आपने वॉशिंग एरिया लिया हुआ है और साउथ वेस्ट में आपने अपना स्टोर बनाया हुआ है, तो भी आप परेशान रहेंगे। वेस्ट में आपकी किचन है, वॉशिंग एरिया, स्टोर है तो आप कम परेशान रहेंगे, लेकिन नॉर्थ में आपकी किचन है, स्टोर है, वॉशिंग एरिया है तो आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान रहेंगे। आप अपना नया रेस्टोरेंट बनाने जा रहे हैं तो आपको अपने यहाँ पर Vastu Shastra के अनुसार सेटअप किस प्रकार से करना चाहिए, आज मैं आपको उसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। आपको अपने यहाँ पर जो सेटअप करना चाहिए, सबसे पहले तो आपका जो रेस्टोरेंट है रोड के लेवल से हमेशा ही ऊंचा होना चाहिए। आपके यहाँ फ्रंट के भाग में शटर लगा हुआ है तो शटर के ऊपर आपका कलर ग्रीन कलर आना चाहिए। आपने अपने यहाँ पर जो एंट्रेंस बनानी है वो एंट्रेंस आपने ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर, यहाँ से आपने अपने यहाँ अंदर आने का रास्ता बनाना है। आपने अपने यहाँ पर किचन, वॉशिंग एरिया, स्टोर कहाँ बनाना है वो आपने आपने अपने यहाँ पर जो स्टोर बनाना है वो साउथ वेस्ट के भाग में बनाना है और आपने अपने यहाँ पर जो बर्नर लगाने हैं वो बर्नर आपके साउथ वॉल पर आएंगे। सबसे पहले तो आपने अपने यहाँ पर जो फ्रिज लगाने हैं, डीप फ्रिज लगाने हैं, वो डीप फ्रिज आपके साउथ वॉल पर, यहाँ पर आपके अपने डीप फ्रिज आ जाएंगे। एक लगाना है एक लगाओ, दो लगाने हैं आपने दो लगाओ। ऐसे ही यहाँ पर आपके अपने बर्नर आएंगे। यहाँ पर आपने अपने बर्नर लगाने, एक लगाना एक, दो लगाने हैं दो, तीन लगाने हैं तीन, चार लगाने हैं चार और पाँच लगाने हैं पाँच। जितना स्पेस आपके पास है और जितने बर्नर आपने लगाने हैं उतने बर्नर आप साउथ हॉल पर लगा सकते हैं। आपने अपने यहाँ पर तंदूर कहाँ लगाना है? तंदूर आपने अपने यहाँ पर साउथ ईस्ट के भाग में, यहाँ पर आपने अपना तंदूर लगाना है। किचन से बाहर जाने का जो रास्ता बनाना है वो रास्ता आपने अपने एक यहाँ से भी बनाना है। ये आपकी अपनी किचन बन जाएगी। आपने अपने यहाँ पर जो सर्विस काउंटर बनाना है वो सर्विस काउंटर आपका अपना यहाँ पर ही आपका अपना सर्विस काउंटर बनेगा। किचन के अंदर आने का जो रास्ता बनाना है वो रास्ता आपने यहाँ से बनाना है। यहाँ से आपके अपने किचन के अंदर आने का रास्ता हो जाएगा और यहाँ से आपका अपना स्टोर के अंदर जाने का रास्ता हो जाएगा। ऐसे ही आपने एक रास्ता और बनाना है तो वो रास्ता आप अपना यहाँ से सर्विस काउंटर से यहाँ से भी बना सकते हैं। आपने अपने यहाँ पर एक टॉयलेट भी बनानी है, वो टॉयलेट आपने कहाँ बनानी है? वो टॉयलेट आपके अपने यहाँ पर आपके अपने टॉयलेट बनेगी। ये आपका अपना डोर आ जाएगा, यहाँ से एंट्री हो जाएगी और यहाँ से एक एंट्री ये बनेगी और एक एंट्री आपकी ये बनेगी। यहाँ पर आपका अपना कंप्लीट वॉशिंग एरिया बनेगा, यानी जो आपके झूठे बर्तन हैं वो धुलने के लिए आपका वॉशिंग एरिया यहाँ पर आपने बनाना है। आपने अपने यहाँ पर एक तो हैंड वॉश करने के लिए वॉश बेसिन लगाना है और एक पानी पीने के लिए आरओ लगाना है। तो वो आपने कहाँ लगाना है? वो आपने अपने यहाँ पर, यहाँ पर आपका हैंड वॉश के लिए लग जाएगा वॉश बेसिन और यहाँ पर आपका अपना पीने के पानी का सिस्टम बन जाएगा। आपने अपने यहाँ पर जो कैश काउंटर लगाना है वो कैश काउंटर आपका ये आपका अपना कैश काउंटर बनेगा। यहाँ आपकी अपनी सीटिंग हो जाएगी और यहाँ पर आकर आपका अपना कस्टमर खड़ा हो जाएगा। आपने अपने यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक्स के लिए फ्रिज लगाने हैं तो वो फ्रिज आपके अपने एक फ्रिज लगाना है तो एक आ जाएगा और दो फ्रिज लगाने तो आप यहाँ पर अपने दो फ्रिज लगा सकते हैं। आपने फ्रिज और भी लगाने हैं तो आप फ्रिज यहाँ पर भी लगा सकते हैं और डी फ्रिज लगाने हैं तो डी फ्रिज भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और आपने अपने यहाँ पर आइसक्रीम काउंटर लगाना है तो आइसक्रीम काउंटर भी आप अपना यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर आपका अपना स्टाफ आ जाएगा और यहाँ पर आपका अपना कस्टमर आकर खड़ा हो जाएगा। आपने अपने यहाँ पर टेबल कैसे लगानी है, यानी कस्टमर के बैठने की सेटिंग कैसे करनी है। कस्टमर के बैठने की जो सेटिंग करनी है आपने, जितना स्पेस आपके पास है उसके हिसाब से आपकी अपनी कस्टमर की बैठने की सेटिंग बनेगी। जितना भी स्पेस है उसके हिसाब से आप अपनी टेबल लगाएं। छोटा स्पेस है तो छोटे स्पेस के हिसाब से टेबल लग जाएंगे और बड़ा स्पेस है तो बड़े स्पेस के हिसाब से आपके यहाँ टेबल लग जाएंगे। ऐसे ही आपके यहाँ बीच में भी टेबल्स आ जाएंगी। यहाँ पर स्पेस ज़्यादा है तो स्पेस के हिसाब से टेबल लगा लीजिएगा। तीन परसेंट की सीटिंग बनती है तो तीन परसेंट के हिसाब से, और दो की बनती है तो दो के हिसाब से, और सिंगल बनती है तो आपके यहाँ सिंगल के हिसाब से भी टेबल लगा सकते हैं। जो अपनी एंट्री बनेगी, एंट्री के ठीक सामने कोई भी टेबल नहीं होनी चाहिए। कोशिश करें कि जो आपकी अपनी एंट्री है, एंट्री से लगभग सात से आठ फुट के एरिया में आपकी कोई भी टेबल नहीं आनी चाहिए। आपने अपने यहाँ पर मंदिर कहाँ लगाना है? मंदिर आपने अपने यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट के भाग में ईस्ट वॉल के साथ यहाँ पर आपने अपना मंदिर लगाना है। आपके यहाँ बैक साइड में सर्विस लेन लगती है, तो इसमें पीछे जाने के लिए जो रास्ता बनाना है आपने, वो रास्ता आपने वेस्ट सेंटर से नॉर्थ वेस्ट के बीच में यहाँ से आपने अपना बैक साइड में बाहर जाने के लिए रास्ता बनाना है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, जो आपकी अपनी सर्विस लेन है, यदि इसमें पीछे के भाग में पानी खड़ा रहता है, काई जमी रहती है, तो मेरा अपना ये मानना है कि आपका रेस्टोरेंट बढ़िया नहीं चल सकता। तो आपने हमेशा ध्यान रखना है कि अपनी जो बैक साइड की सर्विस लेन है वो हमेशा ही साफ़ सुथरी होनी चाहिए, नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। वहाँ पर कबाड़ भी पड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, यानी कि वेस्ट कचरा पड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। आपने अपने यहाँ पर डस्टबिन लगाना है तो डस्टबिन आपने कहाँ लगाना वो मैं आपको बताना चाहूँगा। आपने अपने यहाँ पर जो डस्टबिन लगाना वो डस्टबिन आप अपना वेस्ट के भाग में यहाँ पर आप अपना डस्टबिन लगा सकते हैं। इस प्रकार आप अपना सेटअप करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपका रेस्टोरेंट बहुत ही बढ़िया चलेगा। आपके यहाँ पहले दिन से ही वर्किंग अच्छी आनी शुरू हो जाएगी। क्या करने से? इस प्रकार सेटअप करने से। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपना रेस्टोरेंट बनाने जा रहे हैं तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और विचार कीजिए। आपको लगता है कि bansal जी की बातें सही है तो आप अपने यहाँ पर इस प्रकार अपना सेटअप कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, यदि आपका अपना रेस्टोरेंट पहले से बना हुआ है, इसी का एग्जैक्ट मिरर इमेज बनी हुई है, तो मेरा अपना ये मानना है कि आप हमेशा ही तकलीफ में रहेंगे। ऐसा होने से आपके ऊपर दिन प्रतिदिन कर्ज बढ़ता ही चला जाएगा। आपकी अपनी प्रॉपर्टियां तो वो प्रॉपर्टियां धीरे धीरे कर, करके कम होती चली जाएंगी और कर्ज बढ़ता चला जाएगा। यदि आपके यहाँ ऐसा हो रहा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो को एक बार नहीं कई बार देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी की बातें सही है तो आप अपने यहाँ पर इस प्रकार से चेंज करके भरपूर लाभ उठा सकते हैं। ऐसा मेरा अपना अनुभव कहता है। आप हमारे यहाँ से अपनी साइट के प्रति वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे वीडियो भी बनवा सकते हैं, और आप अपनी किसी भी साइट का मैप भेजकर उस पर ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे Vastu Shastra के अनुसार अपनी साइट का मैप बनवा सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने Vastu Shastra के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है, और इस पुस्तक को प्रिंट कराकर उन्होंने समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया है। अब हमारी भी यही इच्छा है कि हम भी इस पुस्तक को आप लोगों तक जरूर पहुँचाएं। आप भी हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। मैंने अपने YouTube channel पर लगभग ढाई सौ वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी उन सभी वीडियो को देखकर अपने मतलब की कुछ ना कुछ खास जानकारी प्राप्त करके अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। आप और आपका परिवार ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं और आपको कहीं से कोई हल नज़र नहीं आ रहा तो आप मेरी वीडियो देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद निकाल सकते हैं। ऐसा मेरा अपना विश्वास है। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सर्कल में शेयर ज़रूर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी जितनी भी वीडियो है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगी। और जब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।